नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूं हमारे channel Jaipur the pink city पर। मैं एक नेचुरोपैथी स्कॉलर हूं। खांसी के लिए एंटीबायोटिक दवा लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं एक ऐसा घरेलू नुस्खा बता रहा हूं जो नेचुरल एंटीबायोटिक है और खांसी को तुरंत जड़ से ख़त्म कर देता है। खांसी के लिए जो नुस्खा आपको तैयार करना है उसके लिए चाहिए अलसी, शहद और नींबू। सबसे पहले एक पैन में एक कप पानी में दो चम्मच अलसी के बीज डालकर अच्छी तरह से उबाल लीजिए। अलसी के बीज उबालने से पानी में जेल बनने लगेगा, जिससे पानी थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। तब आप इसे छान लीजिए और ठंडा होने दीजिए। जब ये पानी ठंडा हो जाए तब इसमें तीन चम्मच नींबू का रस और तीन चम्मच शहद अच्छी तरह से मिला लीजिए। इस तरह खांसी के लिए नेचुरल एंटीबायोटिक सिरप बनकर तैयार हो जाएगा। पानी में अलसी उबालने पर जो जेल बनता है वो गले और सांस की नलियों को तुरंत आराम पहुंचाता है। नींबू और शहद दोनों ही एंटीबायोटिक की तरह बड़ी तेज़ी से काम करते हैं। इस तरह इस सिरप से दो तरफा फ़ायदा मिलता है। आपको इस सिरप की एक एक चम्मच दिन में तीन से चार बार तक लेनी है, यानी आपको इसे सुबह, दोपहर, शाम और रात के समय इस तरह चार बार तक लेना है। साथ ही दिन भर में हल्का गर्म पानी थोड़ी थोड़ी देर में पीते रहना चाहिए। आप ये घरेलू नुस्खा किसी भी मौसम में यूज़ कर सकते हैं। इससे एक दिन में ही खांसी की तेज़ी बहुत कम हो जाती है और फिर खांसी ठीक हो जाती है। खांसी होने पर हमेशा ध्यान रखें कि ठंडी चीज़ें नहीं खाएं पिएं। गर्म सूप बनाकर पीना चाहिए। गर्म पानी से गरारे करने चाहिए। विटामिन सी रिच फ़ूड जैसे नींबू, संतरा, मौसमी का रस खूब पीना चाहिए। इससे खांसी में तुरंत आराम मिलता है। आप हेल्दी और हैप्पी रहें, इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूं। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।